हरियाणा के पृथला शहर में हरियाणा सरकार द्वारा 16 सेक्टरों के निर्माण कार्य और ड्राई पोर्ट सिटी के निर्माण कार्य को लेकर लगभग बात करें तो 10 से 12 गांव की जमीन को अधिग्रहण करने का काम किया जा सकता है, जिनमें झिंडपुर, चांदपुर, डूंगरपुर, पारोली, देहलाका, टेहारकी, सैदपुर, दतीर, सिकंदरपुर, बुर्जा, नांगल भीखू, कलवाका, सहराला, छपरोला, हरफली, गेदपुर, सोफ्टा, डूंडसा, असोटी, देवली, लाडपुर, ककरीपुर, मंडोकल, जेनुली, अमरू, बागोला, डुंडोला, मिर्जापुर और ततरपुर गांव का एरिया शामिल होगा। इन गांव की जमीन को सरकार द्वारा लगभग डेढ़ करोड़ प्रति एकड़ के हिसाब से अधिग्रहण करके यहां पर 16 सेक्टरों का निर्माण कार्य किया जाएगा, जो पृथला मास्टर प्लान 2031 के तहत किया जाने वाला है। पृथला के अंदर बढ़ने वाले सेक्टरों को आप देख सकते हैं, जिनमें पृथला के अंदर सेक्टर तीन, सेक्टर दो, सेक्टर ए, सेक्टर छः ए, सेक्टर पाँच, सेक्टर पाँच ए, सेक्टर चार ए, सेक्टर नौ, सेक्टर आठ, सेक्टर दस, सेक्टर ग्यारह, सेक्टर तेरह, सेक्टर बारह का निर्माण कार्य होगा। और पृथला के बाहरी एरिया को की बात करें तो आपको पृथला के साइड में ये डॉट डॉट शो हो रहे हैं ना, जो ये डॉट देखो नीचे भी शो हो रहे हैं, ये पूरा ड्राई पोर्ट सिटी का एरिया रहने वाला है। तो इसी प्रकार पृथला मास्टर प्लान सरकार द्वारा तैयार किया गया है और ये काफ़ी फ़ायदेमंद मास्टर प्लान है। नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम मास्टर प्लान की सीरीज को दोबारा से अच्छे से शुरू करने वाले हैं। आज की इस सीरीज में हम हरियाणा के पृथला के मास्टर प्लान के बारे में बताने वाले हैं। अगर पृथला की बात की जाए तो पृथला दक्षिण हरियाणा के फरीदाबाद और गुरुग्राम जिलों से अटैच करने का काम करता है। पलवल से भी काफ़ी एरिया इसका अटैच होता है और पृथला को एक औद्योगिक गलियारे के रूप में काफ़ी जल्द हरियाणा सरकार डेवलप करने वाली है। अगर पृथला के इतिहास को उठाकर देखा जाए तो पृथला एक गांव की तर्ज पर डेवलप हुआ है और लंबा खास कोई मास्टर प्लान पृथला को नहीं मिल पाया है। आप सबसे पहले इस फोटो को देखने का काम करें। इस फोटो में आपको दिखाई दे रहा है वर्तमान का पृथला शहर और आप जस्ट इसके अपोजिट ये दूसरा फोटो जो मैं आपको दिखा रहा हूं इसको भी देखने का काम करें। ये पृथला मास्टर प्लान 2031 का फोटो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। इन दोनों फोटोज में आपको साफ-साफ अंतर दिखाई देगा कि 2031 का पृथला का मास्टर प्लान किस प्रकार तैयार किया गया है। अगर पृथला के मास्टर प्लान की हम बारीकी से बात करें तो पृथला मास्टर प्लान 2031 <clears throat> जिसमें झिंडपुर गांव, चांदपुर गांव, डूंगरपुर गांव, पारोली गांव, देहलाका गांव, टेहारकी गांव, सैदपुर गांव, धतीर गांव, सिकंदरपुर गांव, बुर्जा गांव, नांगल भिखू गांव, कलवाका गांव, शहराला गांव, छपरोला गांव, हरफली, गेदपुर और सोफ्ता गांव समेत डूंडसा, असोटी, देवली, लाडपुर, ककरीपुर, मंडोकल, जेनुली, अमरू और इसके अलावा बागोला, डुंडोला, मिजारपुर और ततरपुर गांव का एरिया शामिल होगा। इन गांव के को मास्टर प्लान का जो एरिया होता है, जिसे हम कंट्रोल्ड एरिया के नाम से जानते हैं, उसमें भी अटैच करने का काम किया गया है। इनमें विशेष तौर पर गांव बागोला, ढूंढोला, मिर्जापुर और ततरपुर गांव की ज़मीन को डायरेक्ट रूप से अधिग्रहण करने का काम होगा। इसके बाद इन मास्टर प्लान में अमरू, नांगल भिखू, गांधीपुरी, डूंडसा और देवड़ी असिटी गांव के भी काफ़ी ज़्यादा ज़मीन को अधिग्रहण करने का काम किया जाएगा और किसानों को यहाँ काफ़ी बड़ी संख्या में मुआवजा भी दिया जाने वाला है। यहाँ पर सरकार द्वारा मास्टर प्लान जो तैयार किया गया है, इसके अधीन कुछ खास पॉइंट्स पर हम ध्यान देने का काम करने वाले हैं, जिनमें पृथला मास्टर प्लान के तहत यहाँ पर ड्राई पोर्ट सिटी का निर्माण कार्य किया जाएगा। सबसे पहले ड्राई पोर्ट सिटी को हम जानने का काम करते हैं। ड्राई पोर्ट सिटी एक ऐसी बंदरगाह होती है जिसमें आप इसके नाम से ही इसका अर्थ समझ पाएंगे। सबसे पहले बंदरगाहें वे होती हैं जो समुद्र किनारे सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट में मदद करती हैं और समुद्र से आने वाले जहाज़ों से सामान उतारने और अपलोड करने का भी काम करती हैं। उसी प्रकार ड्राई पोर्ट सिटी का नाम मतलब एक सूखी बंदरगाह से होता है जो समुद्र के किनारे पर नहीं होती है और सामान को एक बड़े हब के रूप में यहाँ पर रखा जाता है और यहाँ से अलग अलग वाहनों के माध्यम से इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कार्य किया जाता है। इसे ड्राई पोर्ट सिटी के नाम से जाना जाता है। आने वाले समय में पृथला मास्टर प्लान के लगभग बात करें तो तीस फीसदी हिस्से में ड्राई पोर्ट सिटी का निर्माण कार्य किया जाएगा, जिसमें दो तरफ से पृथला को कवर करने का काम ड्राई पोर्ट सिटी करने वाली है, जो आपको नक्शे में शो हो रही है। अगर ड्राई पोर्ट सिटी की बात करें तो ड्राई पोर्ट सिटी को बनाने के लिए यहाँ पर रेलवे कॉरिडोर और सड़क मार्गों की कनेक्टिविटी का होना काफ़ी ज़रूरी होता है। अगर बात करें पृथला की, पृथला में नया रिंग रोड बनाया जा रहा है। कुंडली मानेसर पलवल और कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे से डायरेक्ट रूप से इसकी कनेक्टिविटी है। आने वाले समय में हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर से भी पृथला की कनेक्टिविटी होगी और दिल्ली मुंबई रेल फ्रंट कॉरिडोर से भी यहाँ डायरेक्ट रूप से कनेक्टिविटी होने वाली है। इसके अलावा दिल्ली, नोएडाबाद, फरीदाबाद और गुड़गांव से भी डायरेक्ट पृथला की कनेक्टिविटी होगी। तो ड्राई पोर्ट सिटी हब के रूप में सबसे बेहतरीन जगह पृथला को इसीलिए चुना गया है। अब बात करते हैं नंबर दो।
पृथला के अंदर 16 सेक्टरों का निर्माण कार्य किया जाएगा, जिन सेक्टरों में से 15 सेक्टर यहाँ पर इंडस्ट्रियल जोन के लिए डेवलप किए जाएंगे। यानी कि हरियाणा और देश के इतिहास में ये पहला ऐसा सेक्टर होगा जहां पर डायरेक्ट रूप से मास्टर प्लान एक इंडस्ट्रियल जोन के लिए डेवलप किया जा रहा है। यहाँ पर इन सेक्टरों के मध्य में एक सेक्टर छः जो पृथला से नांगल भिखू की साइड में होगा, उस सेक्टर को आवासीय आबादी के लिए रखा गया है। यानी कि सेक्टर छः पृथला मास्टर प्लान के अंदर वो एकमात्र ऐसा सेक्टर होगा जहां पर आने वाले समय में लोगों के रहने के लिए सुविधाएं प्रदान करने का काम होगा। सेक्टर छः को एक बहुत अच्छे पैटर्न और तरीके से डेवलप करने का, डिजाइन करने का कार्य किया जाएगा। और पृथला में डेवलप होने वाले सेक्टर छः की अगर बात करें तो यहाँ पर हर प्रकार की बुनियादी सुविधाएं, सेक्टर डिवाइडिंग रोड्स और अलग-अलग प्रकार के प्लॉट्स लोगों को आने वाले समय में उपलब्ध करवाने का भी कार्य किया जाएगा। इसी प्रकार पृथला में पंद्रह सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर और एक सेक्टर को यहाँ पर रेजिडेंशियल यानी कि आवासीय सेक्टर के रूप में डेवलप किया जाएगा। कुछ एरिया यहाँ पर रिजर्व फॉरेस्ट के रूप में भी पृथला क्षेत्र में रखा जाएगा। इसके बाद बात करते हैं रिंग रोड नंबर तीन। पृथला के क्षेत्र को चारों तरफ से कनेक्ट करने के लिए, वाहनों के दबाव से हटाने के लिए पृथला के चारों तरफ सड़कों का निर्माण कार्य किया जाएगा, जिनमें we to road का भी निर्माण कार्य किया जाएगा और ये रोड्स होंगे, इनके साइड में ग्रीन बेल्ट्स का निर्माण कार्य भी किया जाने वाला है। वैसे तो रिंग रोड की बात करें तो गोलाकार तरीके से जो किसी भी शहर को गोलाकार तरीके से रिंग बनाने का काम करे उसे ही रिंग रोड बोला जाता है। तो इसे हम रिंग रोड नहीं बोल सकते क्योंकि इसका आकार कुछ ऐसा है, यानी कि इसे रिंग रोड के तरीके से, रिंग रोड का आकार गोल होता है, लेकिन ये जो रोड बनाया जाएगा इसका आकार कुछ इस तरीके का है, यानी कि मेरे पेज को आप देख सकते हैं, इस पेज जैसा आकार रहेगा जो पृथला के चारों साइड में रिंग रोड की भूमिका निभाने का कार्य करेगा इसका। तो इसे एक रिंग रोड के रूप में नहीं बोला जा सकता। इस रिंग रोड के बाहरी एरिया में अमरू गांव, नांगल भीखू गांव, गांधीपुरी गांव, डूंडसा और देवली समेत असोटी गांव शामिल रहने वाले हैं, जो इस ए, इसके इन गांव के बिल्कुल नज़दीक से रोड पृथला के क्षेत्र की साइड से होकर क्रॉस करेगा। इसके बाद नंबर चार, Delhi Mumbai rail front corridor से पृथला की कनेक्टिविटी की मांग लंबे समय से उठी थी। आने वाले समय में Delhi Mumbai front rail corridor के माध्यम से भी पृथला को डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिलेगी, जिससे इस मास्टर प्लान को काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। इसके अलावा नंबर पाँच point K M P K G P Kundli Manesar Palwal express और कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेस से वाहन दिल्ली के चारों तरफ अलग अलग एक्सप्रेसवे से केएमपी और केजीपी कनेक्ट करने का काम करते हैं। यहाँ से सामान को जम्मू कश्मीर से लेकर के और कन्याकुमारी तक पहुंचाने का काम भी बहुत आसानी से और सरल तरीके से हो पाएगा। इसके बाद नंबर छः, logistic hub. Prithla master plan के तहत इस पूरे हब को एक लॉजिस्टिक हब के रूप में डेवलप करने का भी कार्य किया गया है। यानी कि पृथला का जो मास्टर प्लान रहेगा, इसमें सरकार का ध्यान बड़ी कंपनियों को आकर्षित करने का रहेगा और यहाँ पर एक लॉजिस्टिक हब के रूप में काफ़ी बड़े एरिया को डेवलप किया जाएगा। यानी कि यहाँ सामान आएगा ड्राई पोर्ट के माध्यम से, यहाँ पर जो कंपनियां भी लगी होंगी उनसे सामान देश के अलग-अलग कोणों में पहुंच पाएगा और बड़ी संख्या में लॉजिस्टिक हब और वेयर हाउसेज को यहाँ पर डेवलप करने का भी कार्य किया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं नंबर सात, यहाँ पर 25 सड़कों का निर्माण कार्य किया जाएगा, जिनमें 25 प्लस चार यानी कि चार सड़कें इसके पैरेलल यानी कि बाईपास की तर्ज पर पृथला के क्षेत्र को की भूमिका को बढ़ाने का काम करेंगी और 25 सड़कें अंदरी अंदरूनी शहर के अंदर होंगी। जिन 25 सड़कों की अगर बात करें तो इनमें सेक्टर डिवाइडिंग रोड और सेक्टरों को आपस में कनेक्ट करने वाले रोड्स भी शामिल होंगे। 25 सड़कों के निर्माण से पृथला मास्टर प्लान को नई गति मिलेगी। नंबर आठ पॉइंट, पृथला के स्थानीय लोगों को क्या फायदा होगा? पृथला के स्थानीय लोगों को बड़ी संख्या में फायदा होगा। यहाँ पर जमीन अधिग्रहण सरकार इस मास्टर प्लान के तहत करने वाली है, जिसमें बड़ी संख्या में पृथला के क्षेत्र के लोग हैं, उनको रोजगार मिल पाएंगे, उनकी जमीन सरकार अधिग्रहण करेगी तो यहाँ पर एक अच्छा इंडस्ट्रियल जोन डेवलप होगा, जिससे बड़ी संख्या में यहाँ पर किराएदार और अन्य प्रकार के फायदे वे लोग कमा सकेंगे। स्थानीय लोग यहाँ पर अपनी ज़मीन जब सरकार को देंगे तो उन्हें अच्छा खासा मुआवजा मिलेगा, जिन्हें वो इन्वेस्ट करके और क्षेत्रों से अच्छा खासा मुनाफा भी कमा पाएंगे। सरकार के अनुमान अनुसार यहाँ पर मिनिमम डेढ़ से दो करोड़ प्रति एकड़ के हिसाब से सरकार जमीन को अधिग्रहण करने का भी कार्य कर सकती है। सरकार यहाँ पर जमीन दो तरीके से अधिग्रहण कर सकती है, जिनमें पहला तरीका रहेगा यहाँ पर प्राइवेट चीज़ों को हायर करके वे ज़मीन अधिग्रहण करें, सेक्टर को प्राइवेट कंपनियां डेवलप करें, और दूसरा सरकार स्वयं इन्हें डेवलप करने का भी कार्य कर सकती है। तो पृथला मास्टर प्लान 2031 कुछ इस प्रकार था। चलिए अब मैप के माध्यम से पृथला मास्टर प्लान को भी समझने का कार्य करते हैं। अब आपकी स्क्रीन पर आपको Prithla final development plan for controlled area village Prithla and adjoining controlled area district Palwal 2031 दिखाई दे रहा है। आपके सामने पहले मैं मैप दिखाने का काम करता हूं। मैप के माध्यम से आप देख पाएंगे ये पृथला का वर्तमान एरिया आपको दिखाई दे रहा है। ये ये पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं हमसे कांटेक्ट करके। पृथला का शहर आपको दिखाई दे रहा है, ये पृथला वर्तमान में बना हुआ है। आप ऊपर की तरफ चलते हैं, पहले गांवों को देखते हैं कि कौन-कौन से गांव इस कंट्रोल्ड एरिया में शामिल है। डिस्ट्रिक्ट गुड़गांव की बाउंड्री से अटैच होते हुए ज-, जैदापुर गांव, चांदपुर गांव, डूंगरपुर गांव, इसके बाद आपको देहलाका गांव, टेहारकी गांव, शैदपुर गांव, बुर्जा गांव और बात करें तो आगे दतीर गांव, सिकंदरपुर गांव और यहाँ पर छपरौला गांव, नांगल भीखू गांव, यहाँ पर शे-, शेराला गांव, कलवा का गांव शामिल है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री का एंड हो जाता है। इससे आगे सोफ्ता विलेज, गढ़पुर विलेज, हर फाली विलेज और साथ ही यहाँ पर ढूंढसा विलेज, असोटी गांव, जटोला गांव, ततरपुर गांव, देवली गांव, बगोला गांव और ये मथुरा वाला रोड यहाँ से चला जाता है। अब ऊपर की तरफ जब चलेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा मिर्जपुर गांव। मिर्जपुर गांव इस कंट्रोल्ड एरिया के अंदर आता है। ढूंढोला और अमरू गांव का एरिया दिखाई देगा। अब समझते हैं ये पृथला वर्तमान शहर है। वर्तमान शहर का जो एरिया होगा इसके मिर्जापुर साइड के एरिया में आपको दिखाई दे रहा होगा सेक्टर सात दिखाई दे रहा है, जहां पर सात के अंदर आपको मार्क दिखाई दे रहा है। ये सेक्टर सात है जो कि पृथला में डेवलप किया जाएगा। आपको एक लाइनिंग देखें सबसे पहले आप आपको एक ब्लू लाइनिंग शो हो रही हो जो आप आपस में अटैच करने का काम करती हैं। इन पर एक नंबर लिखा है हर सेक्टर के अंदर, 310, 320, 330 और 340 आपको दिखाई दे रहा है हर सेक्टर के अंदर, जो ये लाइनिंग वाला ब्लू कलर का सेक्टर है। तो अब हम इस साइड में जाएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे 310 से लेकर के 320, 330 और 340 नंबर के जो सेक्टर होंगे, ये सारे के सारे जो सेक्टर होने वाले हैं ये सर्विस इंडस्ट्री टाइप में सेक्टर डेवलप करने का काम यहाँ पर किया जाने वाला है। आप इन सेक्टरों को अच्छे से देख पाएंगे, जहाँ पर service industry, light industry, extensive और हैवी इंडस्ट्री के लिए सेक्टर को डेवलप किया जाएगा। मतलब 300 नंबर और ये ऐसी ब्लू लाइन जो आपको दिखाई दे रही है मैप में, इन इन लाइंस को जब आप देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि यहाँ पर कौन सा सेक्टर किस बेस्ड पर डेवलप किया जा रहा है। अब चलिए ये देखें, ए, सबसे पहले जो डूढोला गांव होगा इसके बिल्कुल नज़दीक से नया बाईपास निकाला जाएगा और दूधोला गांव के एरिया में सेक्टर चार डेवलप किया जाएगी जो इंडस्ट्रियल सेक्टर होगा। इसके बाद यहाँ पर सेक्टर तीन बी से दूधोला के एरिया में डेवलप होगा, ये भी पूरा इंडस्ट्रियल सेक्टर होगा। यहाँ पर सेक्टर पाँच ए ये भी इंडस्ट्रियल सेक्टर होगा और कुछ इसमें 200 नंबर दिया गया है। अब 200 नंबर को हम अगर शुरुआती पॉइंट पर देखें तो कमर्शियल के लिए, यानी कि देखें ये सब चीज़ भी यहाँ पर इसी सेक्टर के कुछ एरिया में आने वाली हैं, जिनमें कमर्शियल में retail trade, wholesale trade, warehouses, storage इत्यादि की सुविधा यहाँ पर दी जाने वाली है। अब वापस हम अपने सेक्टर के उसी एरिया की तरफ आगे बढ़ने का काम करते हैं। देखिए ये रहा 200 नंबर जहाँ भी दिखाई दे वो समझ जाना आप कि 200 नंबर रिटेल ट्रेड के लिए रहेगा। अब दो सेक्टर जो होगा वो भी पूरा इंडस्ट्रियल सेक्टर होगा। एक नंबर सेक्टर बनी फॉरेस्ट रिजर्व, जिसे बनी के नाम से बोला जाता है, और फॉरेस्ट रिजर्व का एरिया होता है, यहाँ पर जंगल भी से बोल सकते हैं। तो एक नंबर सेक्टर इसके एरिया में डेवलप किया जाएगा। इसके नीचे सेक्टर छः ए डेवलप होगा। सेक्टर छः में 610, 620, 630 और 640 नंबर दिए गए हैं। 610, 620, 630 और 640 जो पब्लिक सेमी पब्लिक यूजेज के लिए यहाँ पर मिनी सेक्रेटरीट, एजुकेशन, मेडिकल और डिफेंस यूज के लिए यहाँ पर यूज में लाए जाएंगे। इस सेक्टर के अगर बाहरी एरिया को देखें तो सेक्टर छः से बाहर आपको दिखाई दे रहा है ड्राई पोर्ट सिटी, यानी कि गादीपुरी का एरिया। इसके नीचे आपको स्टार दिखाई दे रहे हैं, स्टार ड्राई पोर्ट सिटी लिखा है। ये पूरा ड्राई पोर्ट सिटी डेवलप की जाएगी एक लंबाई के एरिया में, जो एक तरफ से यहाँ से असोटी तक और जटोला के एरिया तक क्रॉस करने का भी कार्य करेगी, जिनमें बाहरी एरिया में डूंडसा जैसे गांव शामिल होंगे। इससे नीचे जब हम चलते हैं तो असोटी से जब ये देवली गांव के चारों तरफ भी यहीं पर ड्राई पोर्ट सिटी का निर्माण कार्य होगा। ड्राई पोर्ट सिटी लगभग तीन तरफ से इसे दो तरफ से कवर करने का काम करती है। अब ऊपर चलते हैं, सेक्टर चार ए ये कहाँ होगा? ये डुडोला से लेकर के और मिरजपुर के बीच के में होगा सेक्टर चार ए। सेक्टर चार ए के साइड में सेक्टर पाँच ए डेवलप होगा और सेक्टर पृथला के जस्ट ऊपर हम देखेंगे तो सेक्टर छः डेवलप होगा, जो एकमात्र रेजिडेंशियल सेक्टर यहाँ का रहने वाला है। ये पृथला से लेकर के और ऊपर की तरफ जाएंगे तो बुर्जा गांव के साइड में डेवलप करने का काम किया जाएगा। अब पृथला से नीचे की तरफ हम चलते हैं सेक्टर दस, यह सेक्टर दस डेवलप होगा, जो ड्राई पोर्ट सिटी से हर सेक्टर लगभग कनेक्ट होने वाला है। ततरपुर गांव के चारों साइड के एरिया में सेक्टर ग्यारह को बनाने का काम होगा। ततरपुर और जटोला का भी एरिया इसमें कुछ शामिल होगा। सेक्टर बारह के एरिया में भी पूरा इंडस्ट्रियल सेक्टर होगा और इससे आगे बगोला के एरिया में भी पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल सेक्टर यहाँ पर होने वाला है। इस प्रकार इस सेक्टरों का निर्माण कार्य किया जाने वाला है। देखिए आप लोग, एक बार मैं मैप को जूम करके समझाने का काम करता हूँ, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कौन सा एरिया कहाँ पर डेवलप किया जाएगा। इसी प्रकार यहाँ दूधौला में आपको दिख गया सेक्टर एक, सेक्टर तीन, सेक्टर चार, सेक्टर पाँच, सेक्टर चार, ये सारे के सारे इस प्रकार सेक्टरों का निर्माण कार्य किया जाने वाला है। इसी प्रकार ये जो सेक्टर होंगे ये सेक्टर काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होंगे और आने वाले समय में पृथला की दिशा और दशा को भी बदलने का काम करेंगे।